दोस्तों stone wall Dutch stone wall Dutch के बारे में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, क्योंकि हाल ही में एक टूर्नामेंट हुई थी baroda में, M G A tenth invitation rapid chess tournament, जिसमें मैं खेलने गया था और मुझे बताते हुए खुशी होगी कि उस टूर्नामेंट में मैं खुद चैम्पियन बन चुका हूँ और टोटल नाइन राउंड्स की टूर्नामेंट थी, जिसमें मैंने एट एंड हाफ पॉइंट्स किए हैं। एट एंड हाफ मतलब ओनली वन हाफ डाउन, और वो भी ट्वेंटी टू रेटेड प्लेयर्स के सामने ड्रॉ की थी और मैं फाइनली चैम्पियन बन गया। और मेरा लास्ट राउंड जो था, उस राउंड के हिसाब से मुझे स्टोन वॉल डच का बहुत बड़ा एक्सपीरियंस मिला, क्योंकि स्टोन वॉल डच के अगेंस्ट मैं काफ़ी अटैकिंग खेल रहा हूँ और कई लोगों को डच के सामने खेलने में परेशानी होती है, इसीलिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ रहा है कि बहुत सारे प्लेयर्स को, अ, डच का सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो ध्यान से देखिए आखिरी तक। और ये वीडियो ओपनिंग और मेरी गेम ख़त्म होने के बाद एक बहुत ही बेहतरीन endgame भी आपको बताने वाला हूँ, तो, अ, रुके रहिए और आखिरी तक ये वीडियो देखना ना भूले। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले तो डच यानी D four, E six, knight F three, F five. Knight F three मेरी पैटर्न है, मैं को-, कॉलेज सिस्टम खेल रहा हूँ जनरली, और कॉलेज सिस्टम ने आपको पता है कि knight F three, E three, then, uh, bishop D three, B B two करके निकालते हैं और दोनों बिशप किंग साइड अटैक करते हैं। लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं हो रहा है डच में, क्योंकि ऑलरेडी वो डायगोनल क्लोज कर देते हैं ब्लैक से। इसका तोड़ मुझे मिल गया है। तो यहाँ पे मैंने खेला है H three, H three G four attack इसमें बहुत ही फेमस है दोस्तों। कैसे किया जाता है मैं आपको बताता हूँ। तो रियल गेम के बारे में मैं बाद में बताऊंगा, पहले आपको एच थ्री जी फोर कैसे करते हैं। Knight F six, then G four. G four हम एक पॉन sacrifice करते हैं यहाँ पे। जब ब्लैक पॉन टेक्स पॉन करता है, हम पॉन टेक्स पॉन करते हैं, knight takes G four, then queen D three. अब टारगेट है एच सेवन वाला पॉन, रुक और क्वीन दोनों का अटैक एच सेवन पे है, उसे बचाने के चक्कर में ब्लैक को वापस नाइट एफ सिक्स खेलना पड़ेगा और यहाँ पे bishop जी फाइव, बिशप ई सेवन और नाइट ई फाइव। अब ये स्ट्रक्चर किसी को भी आप खेलने दे दो तो वाइट से जीत के ही आएगा। तो मैं कॉन्फिडेंस के साथ ये स्ट्रक्चर बता रहा हूँ वाइट के लिए। चलिए देखते हैं मेरी रियल गेम में क्या हुआ था। रियल गेम में सामने वाला बहुत ही एक्सपीरियंस प्लेयर है, बहुत सालों से स्टोन वॉल खेल, खेल रहा है, तो वो एच थ्री जी फोर भी जानता है। तो उसने यहाँ पे रिप्लाई दिया है जी फोर के बाद ना तो pawn takes pawn, natural computer move बताई है डी फाइव, और ये परफेक्ट मूव है, उसका परफेक्ट आंसर है। लेकिन इसका भी बहुत ही, अ, मतलब वाइट से आप इसके अगेंस्ट भी बहुत ही ज़ोरदार अटैक कर सकते, लेकिन परफेक्ट खेलना पड़ेगा।
तो परफेक्ट मूव क्या है, यहाँ पे मैंने खेला है पॉन टेक्स पॉन, ब्लैक ने खेला है पॉन टेक्स पॉन। उसके बाद जनरली सबको ये लगता है कि क्वीन डी थ्री करते हैं, लेकिन क्वीन डी थ्री कोई इफेक्टिव मूव नहीं है। यहाँ पे आपको खेलना है रुक जी वन। सबसे पहले उसे एफ एट वाले बिशप को क्लोज कर दो, वो बिशप मूव ही नहीं कर पाए जब तक रुक जी वन है। जी सी जी सेवन वाला पॉन हैंगिंग रहेगा। आर जी वन के बाद यहाँ पे ब्लैक ने रिप्लाई दिया सी सिक्स। सी सिक्स सबको पता होगा कि सी सिक्स लोग जब करते हैं तो या तो वो क्वीन सी सेवन खेलते हैं या फिर क्यू बी सिक्स करते हैं। तो हमें पहले क्वीन सी सेवन आने से रोकना है और अपने बिशप को एफ फोर पे ला के ये कंट्रोल करना है। क्यू बी सिक्स, मुझे पता चला कि ये क्यू बी सिक्स के लिए सी सिक्स किया गया था। थोड़ा सा यहाँ मैं कन्फ्यूजन में था, क्या खेलूँ, बी सिक्स खेलूँ या फिर बी पॉन को बचाए नहीं नाइट डी टू खेलूँ और वहाँ से रुक का अटैक ले लूँ। लेकिन फाइनली मैंने सोचा कि अभी एक पॉन देने का ये मेरा लास्ट राउंड था, अगर ये मैं विनिंग होता हूँ तो ही मैं चैम्पियन बनता हूँ, इसलिए मैं कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहता था। तो माइल्ड अटैक धीरे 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 मैं डिफेंस करता हूँ और अटैक भी करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने खेला है queen C one. After queen C one black played ये knight A six, pawn E three. ये है नेचुरल मूव, हमारा बिशप डेवलप हो रहा है यहाँ से। उसके बाद bishop to E six, bishop E six समझ गया कि लॉन्ग कैसल का प्लानिंग है भाई का, तो मैंने यहाँ पे खेला है नाइट डी टू। और जैसे ही वो लॉन्ग कैसल करता है और मुझे खुली आज़ादी मिल गई सी फोर कॉन करने की। अब देखिए कितना बहुत ही बड़ा स्ट्रक्चर है, वाइट का किंग सेंटर में है लेकिन ब्लैक उसे कुछ नहीं कर पा रहा है। अब देखो सी फोर के बाद अगर ब्लैक ने पॉन मार दिया तो हम नाइट से मारेंगे और नाइट से क्वीन पे भी अटैक आएगा, तो फोर्सफुली बिशप से नाइट मारना होगा, फिर हमारा बिशप भी डेवलप होगा और बहुत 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 हो रहा है अटैक। तो चलिए यहाँ पे सी फोर अगेंस्ट ब्लैक ने क्या रिप्लाई दिया है। सी फोर के सामने ब्लैक खेल रहा है नाइट ई फोर। अब आप सोचोगे कि यहाँ पे वाइट से पॉन से पॉन मारना चाहिए, सी फाइल खोलनी चाहिए, लेकिन नहीं, मैं मना कर रहा हूँ। यहाँ पे आप प्रेशर दो सी फाइव पे। सी फाइव और क्वीन के पास बहुत ही कम मोबिलिटी रहती है। क्वीन सी सेवन नहीं जा सकती क्योंकि बिशप का अटैक है। Compulsory queen A five A only move है उसके बचाने के लिए। आफ्टर क्वीन ए फाइव यहाँ पे हम खेलेंगे ए थ्री। दोस्तों ए थ्री से हम बी फोर का प्लानिंग करते हैं, उसके बाद ब्लैक के क्वीन के पास कोई जगह नहीं रहेगी सिवाय ए फोर के, और बहुत ही कम जगह के बाद आप उसे ट्रैप का करने का प्लानिंग कर सकते हो। तो इसी वजह से ब्लैक ने खेला है knight takes knight, knight takes knight, फिर आर ई एट, यानी क्वीन को वापस डी एट पे वो ले जा सकता है, ये प्लानिंग है। मैंने खेला B four, queen D eight only move, उसके बाद बी फाइव।
यहाँ पे अगर black C takes B five करता है तो और भी मज़ा आएगा अटैक करने में, तो नाइट बी एट सबसे बेस्ट चॉइस यही है। उसके बाद मैंने बहुत सोचा कि पहले बी सिक्स करूँ या फिर बी टेक्स सी सिक्स करूँ, बी से पॉन मार दूँ, या फिर बिशप से नाइट मार के फिर पॉन टेक्स पॉन करूँ, किंग ओपन होता है। लेकिन मैं बहुत ही माइल्ड अटैक करना चाहता था, धीरे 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 पोजीशन बना के उसे जरा भी चांस नहीं देना चाहता। यहाँ पे मैंने रुक जी वन खेला और ब्लैक ने यहाँ पे बिशप डी सेवन पॉन को सपोर्ट दिया। उसके बाद Q C three, Q C three idea है जब भी क्वीन यहाँ से आउट ऑफ प्ले होगी तो हम क्वीन ए फाइव लेके अटैक भी कर सकते हैं। क्वीन सी थ्री के बाद ब्लैक खेल रहा है एच सिक्स, उसका आइडिया है जी फाइव then F four वगैरह वगैरह हमारे सेंटर पे अटैक करने का। दोस्तों बहुत सोचने के बाद मुझे एक बेस्ट मूव मिल गई, रुक जी सिक्स। जनरली ऐसे मूव सुपर ग्रैंड मास्टर लोग करते हैं, मैं अपने आप को इतना बड़ा प्लेयर नहीं मानता, लेकिन ऐसे मूव तो कोई भी आपकी तरह सभी लोग सोच सकते हैं कि रुक को लिफ्ट करो और सी सिक्स पे अटैक करो। लेकिन as a super grand master और ग्रैंड मास्टर की नज़र से ये मूव बहुत ही बेस्ट होनी चाहिए। तो रुक जी सिक्स बहुत ही बढ़िया इलाज है, जी फाइव पॉन को स्टॉप कर रहा है और सी सिक्स पॉन पे अटैक कर रहा है। बाद में ब्लैक यहाँ पे क्वीन एच फोर कर रहा है, हमारे एफ फोर बिशप को मारने की थ्रेट है और already E three pawn pin है रुक से, तो फ्री में मार सकता है। यहाँ से ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी प्लेयर होता मेरी जगह तो सिंपल बिशप टेक्स नाइट मारता है, किंग टेक्स बिशप, फिर पॉन टेक्स पॉन। अब देखो बिशप टेक्स पॉन नहीं हो सकता क्योंकि रुक से बिशप मर रहा है फ्री में, बी वन वाला रुक बी सेवन पॉन को पिनिंग कर रहा है। तो ब्लैक यहाँ पे जाएगा सी एट, उसके बाद पॉन टेक्स पॉन। अब आप जानते हो कि बिशप से पॉन मारेंगे तो क्या हाल होगी। तो यहाँ पे ब्लैक बिशप डी सिक्स फिर से खेल रहा है और मुझे खेलना चाहिए सी सिक्स, लेकिन मैंने थोड़ा चेंजिंग किया, क्वीन ए फाइव। मेरा प्लानिंग अलग था, अब क्या प्लानिंग किया आपको नेक्स्ट मोमेंट पता चलेगा। Black played here bishop F seven. दोस्तों वीडियो पुश करके आप तीन चार मिनट सोचिए कि यहाँ पे ब्लैक वाइट के पास तो बहुत सारे बढ़िया मूव्स है ही, लेकिन ब्लैक की थ्रेट भी है यहाँ पे, रुक टेक्स ई थ्री पॉन की और बिशप से रुक पे अटैक। तो हमें यहाँ क्या करना चाहिए? और फाइनली मुझे एक बेस्ट मूव मिल गई, जैसे कि मुझे लगा कि मैं कोई पजल सॉल्व कर रहा हूँ दोस्तों, पजल की तरह queen sacrifice, queen takes A seven, king takes A seven, then rook A six check, king B eight, rook A eight check, king C seven, rook takes rook, bishop takes rook, then B eight again queen, king D seven force move, rook B seven, king E six, then queen E five checkmate. तो दोस्तों कैसी लगी गेम आप कमेंट करना मत भूलिए, और बहुत ही बढ़िया गेम आपके सामने ये लाया हूँ। और अब मैं आपको दिखाने जाना, जाने वाला हूँ एक बहुत ही बढ़िया endgame. दोस्तों ये है पोजीशन आपके सामने जिसमें वाइट टू प्ले है endgame के बारे में। वाइट को खेलना है और यहाँ पे गेम विन करना है। तो आप देख सकते हो कि ब्लैक का पॉन जो है ई टू पे नेक्स्ट मूव में ई वन क्वीन बनने वाले हैं। तो फाइनली आप 10 मिनट तक सोचेंगे ना तो आपको ये इसका आंसर मिलेगा। आंसर क्या है मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, लेकिन आपको वीडियो पोस्ट करके पहले सोचना है। और अगर आपको मिल जाता है और मेरे आंसर से आप कंपैरिजन करना, आप सही हो तो फाइनली बहुत ही आपकी endgame बढ़िया होगी। और ये endgame मैंने देखा कि यहाँ पे वाइट का पॉन जो है ई सिक्स पे वो दो मूव के बाद क्वीन बन रहा है, लेकिन black pawn initially queen promote हो रही है और उसे स्टॉप भी नहीं किया जा सकता। तो पहला बेस्ट मूव मैं बताऊंगा, आप पहले वीडियो पोस्ट कर देना, 10 मिनट सोचने के बाद ही वीडियो आगे देखना, तभी आपको मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे रुक टू डी टू, पहला मूव रुक sacrifice. अगर यहाँ पे ब्लैक पॉन प्रमोट कर रहा है तो क्या होगा, तो यहाँ पे rook B two check, after king C one, rook C eight, after queen C three, rook takes queen checkmate. तो ये पोजीशन आती है अगर क्वीन प्रमोट करते हैं तो। हाँ, रुक बी टू अगर किंग ए वन जाता है तो next move rook A eight, queen और रुक टेक्स क्वीन और चेकमेट। तो अगर यहाँ पे ब्लैक पॉन प्रमोट करता है इनिशियल तो ये पोजीशन है। दोस्तों अगर ब्लैक रुक टेक्स रुक करता है तो आपको एक बहुत ही सरप्राइज मूव दिखाऊंगा, rook H one check. Force move है रुक डी वन। उसके बाद की मूव जो है वो बहुत ही बढ़िया है, रुक ई वन। लाइन क्लोजिंग के बारे में है, क्वीन बनने से रोक दिया एक स्टेप, हमने उसे वेट करवाया। ब्लैक उसे मारेगा रुक टेक्स रुक, दोनों रुक दे दिए वाइट ने, फिर भी वाइट विनिंग कैसे? Pawn to E seven, rook D one, E eight queen. अब आप सोचोगे यहाँ तो ब्लैक की भी क्वीन हो रही है, फिर भी वाइट कैसे जीत रहा है?
अगर ब्लैक ने क्वीन प्रमोट कर दी तो क्वीन जी सिक्स चेक, अगर किंग सी वन आता है तो क्वीन सी टू चेकमेट, और अगर किंग ए वन आता है तो queen A six check, then queen A two check और final queen C two checkmate. तो कैसी रही ये endgame आज की, मुझे वीडियो में कमेंट ज़रूर लिखना, और ऐसे बहुत सारे गेम्स और पजल्स लेके मैं आपके सामने आऊँगा, बहुत सारे वीडियो बना के। तो लाइक करना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। Good bye.